नमस्कार, मैं दिलीप शर्मा बोल रहा हूँ। हम सब लोगों से ये कहना चाहते हैं कि आपने सुना है ना कि डर के आगे जीत है। हमको भी बहुत डर लग रहा था vaccine लेने में, पता नहीं लेने के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन मैं अपने बच्चे बारे बच्चों के बारे में सोचा, सोचने के बाद फिर मैंने क्या एक दिन निश्चय किया और हॉस्पिटल जाके vaccine ले ही लिया। और देखिए, vaccine लेने के बाद आज हमें दो महीने से ऊपर हो गया, मैं स्वस्थ आप लोगों के सामने खड़ा हूँ। अब मैं आपसे अपील करना चाहता हूँ कि आप भी vaccine लीजिए और स्वस्थ रहिए, डरिए मत। धन्यवाद।